मेरे प्यारे देश्वासियों, आज घर-घर की अगर कोई एक कहानी सबदूर सुनाई देती है, हर गाउं की कोई एक कहानी सुनाई देती है, उत्तर से दक्षिन, पूरव से पस्चेम, हिंदुस्तान के हर कोने से एक कहानी सुनाई देती है, तो वो है स्वच्छता की, हर व् प्रयास सवासो करोड हिंदुस्तानियों का प्रयास है, परणाम के मालिक भी सवासो करोड हिंदुस्तानी ही है, लेकिन एक सुखद अनुभव और रोचक अनुभव भी, मैंने सुना, मैं सोचता हूँ, मैं आपको भी सुनाओ, आप कलपना करिए, विश्व का सबसे उंचा बैटल फिल्ज, जहां का तापमान सुन्य से 50-60 डिग्री माइनस में चला जाता है, हवा में आक्सिजन भी नाम मात्र की होती है, इतनी विप्रीत परिस्तितियों में, इतनी चुनोतियों के बीच रहना भी किसी पराक्रम से कम नहीं है, ऐसे विकट हालात में, हमारे बहद जवान न सिर्फ सीना तानकर देश की सिमाओं की सुरक्षा कर रहे हैं, बलकि वहां स्वच्छ सियाचिन अभ्यान भी चला रहे हैं, भारतिय सेना की सद्भूत प्रतिवधता के लिए मैं देश वास्चों की और से उनकी सरहना करता हूं, करतग्यता प्रकट करता हूं, वह अपने आप में काफी महत्वण काम है, ऐसे में ग्लेशियर और उनके आसपास के इलाके से 130 टन और उससे भी ज़्यादा कच्रा हटाना, और वो भी यहां के फ्रेजाइल एकोसिस्टिम के बीच, कितनी बड़ी सेवा है यह एक ऐसा एकोसिस्टिम है, जो हीम, तेंदुये जैसे दुल्लब प्रजातियों का घर है, यहां आइबैक्स और ब्राउन बियर्स जैसे दुल्लब जानवर भी रहते हैं, हम सब जानते हैं, कि ऐसीयाचीन एक ऐसा ग्लेशियर है, जो नदियों और स्वच्छ पानी का स्रोध है, इसलिए यहां स्वच्छता भ्यान चलाने का मतलब है, उन लोगों के लिए स्वच्छ जल सुनिश्जित करना जो नीचल इलाकों में रहते हैं, साथ ही नुब्रा और शोग जैसे नदियों के पानी का उप्योग करते हैं.